EV हिंदी पर आपका सौगत है Polar Electric Scooters और Simple Energy के Electric Scooters के बारे में जानने के लिए ज्यादा तक लोग वेट कर रहा है क्योंकि ये Scooters के Battery Pack का Replacement Cost जैसे जानकारी के बारे में अभी कुछ Information नहीं है तो इस बात पर हमारे टीम कुछ Research किया है और आज इस वीडियो में हम आपको ये Battery Pack के Replacement के बारे में बताने वाले है तो ये Replacement Cost के बारे में जानने से पहले आपको ये Battery Pack का Market में कीमत के बारे में जानना जरूरी है क्योंकि ये Lithium Ion Batteries में उसके Quality के हिसाब से अलग-अलग Categories बनाया गया है तो सबसे पहले होता है Cheap Lithium Ion Battery Pack ये Lithium Ion Battery Pack पर 1 KWh के लिए लगबग 10,000 रुपीज तक Pricing हो सकता है और अगला होता है Medium Grade ये Medium Grade के Lithium Ion Battery Pack पर 1 KWh के लिए 13,000 से 15,000 रुपीज तक हो सकता है इससे Next Level होता है Good Quality Lithium Ion Battery Pack ये Battery Pack पर आपको 1 KWh के लिए 18,000 रुपीज से 20,000 रुपीज तक देना पड़ता है और सबसे अच्छा quality है The Best Quality जो ज्यादा तक Electric Vehicles में यूज किया जा रहा है और ये Battery Pack 1 KWh के लिए 22,000 से 25,000 रुपीज तक हो सकता है इसका मतलब जो भी Great Quality का Lithium Ion Battery Pack प्रिफर किया तो उसको Battery Pack Better Quality और ज्यादा तक Life Cycles हो सकता है तो अब ये Lithium Ion Battery Packs के बारे में हमें कुछ सवाल मिलता है और उसका questions यह है कि ज्यादा तक Electric Vehicle Customers के लिए उसका Battery Life कतम होने के बाद एक नया Battery Pack लेने के लिए confusion हो जाते है क्योंकि market में सस्ते Battery Pack Options है और महंगे Electric Vehicle Battery Pack Options भी है तो इसमें से कुछ customers सस्ते Battery Pack Options को सेलेक करता है क्योंकि वो उसके लिए affordable है लेकिन ऐसे Electric Vehicle Battery सेलेक करने के बाद आपके वेहिकल में प्रॉब्लम्स आ सकता है और इससे हम जल्दी fix नहीं कर सकते है fix करने के बाद भी ऐसे Battery Packs में फिर भी प्रॉब्लम्स आने लगता है और ये Battery Packs के Service Network भी आपको ज्यादा तक टीक से response भी नहीं दे सकता है इसके वज़े से आपको फिर से एक महंगा Electric Vehicle Battery Pack को सेलेक करना परता है और जो भी पैसे आप ये सस्ते Battery Pack में इंवेस्ट किया है अभी वो पूरा पैसे वेस्ट हो जाते है इसलिए आपके authorized dealer जो भी बैटरी प्रिफर करता है आप ज्यादा तक उसी बैटरी को लेने का कोशिश कीजिए तो अब बात करते है ये ओला, सिंपल और एतर के battery pack के replacement के बारे में ये electric scooters, premium electric scooters है मतलब ये electric scooters में जो भी components use किया जाता है वो सभी high quality products है इसके वज़े से आपके electric vehicles में ज्यादा तक problems नहीं हो सकता है तो अब हम ये battery grade के categories के हिसाब से ये वेगल के battery replacement के बारे में बात किया तो अगर आप एक good quality lithium-ion battery pack select करने के बाद Ola S1 में आपको ये replacement cost 59,600 रुपीज तक हो सकता है क्योंकि इसमें 2.9 kWh तक battery को use कर रहा है दूसरा scooter है Ola S1 Pro और इसका battery pack 79,400 रुपीज तक हो सकता है क्योंकि इसमें 3.9 kWh तक होने वाले battery pack है तो अब बात करते है Simple Energy 1 के battery pack replacement के बारे में और इसको replacement करने के लिए 96,000 रुपीज तक हो सकता है क्योंकि इसका battery pack 4.8 kWh का है लेकिन ये तो सभी good grade के battery packs है तो अब हम एतर के battery pack replacement के बारे में बात करेंगे जो already available है अभी एतर 450X के replacement cost 66,971 रुपीज है तो इसका मतलब एतर सबसे अच्छा battery pack को यूज कर रहा है जिसका cells high quality cells है तो ये Ola और Simple भी एतर को competition देने वाले है इसका मतलब ये भी high quality cells को ही prefer करता है अगर एतर के जैसा ही high quality cells को ये Ola और Simple Energy battery packs में यूज किया तो ये S1 में 69,000 रुपीज तक replacement cost होता है S1 Pro में 91,300 रुपीज तक replacement cost हो सकता है और Simple Energy में लगबग 1,10,000 रुपीज तक replacement cost हो सकता है और अभी ये replacement cost लगबग वेहिकल के एक showroom price से बराबर हो गया है अच्छी बात ये है कि ये batteries आने वाले जिन में और भी सस्ते होने वाले है क्योंकि इंडिया में भी lithium-ion cell manufacturing शुरू करने का plans हो रहा है तो अगर ये manufacturing शुरू होने के बाद cells locally बनाया जाता है इसके वज़े से cells का कीमत भी reduce हो जाते है अगर उसके बाद हम ये battery replacement cost के बारे में बात किया तो तब ether में 40,000 रुपीज तक replacement cost होता है और Ola S1 में 41,000 रुपीज तक होता है और S1 Pro में 54,000 रुपीज तक हो सकता है और Simple Energy में 66,000 रुपीज तक replacement cost हो सकता है डूसरी बात यह है कि यह battery packs expensive नहीं है क्योंकि यह battery packs लेने के बाद आप 5 साल के लिए fuel advance में ले रहा है और यह high-end electric vehicle battery packs को select करने के बाद आपके electricity बिल के अलावा आपको ज्यादा तक expenses नहीं हो सकता है क्योंकि यह battery packs में high quality BMS भी use किया जाता है और यह battery management system यह lithium-ion cells का health को protect करता है जिसके वज़े से battery life में कुछ कमी नहीं होता है और अच्छी बात यह है कि अच्छा battery life से आप पैसे भी save कर सकते है अगर यह lithium-ion batteries के बारे में और यह replacement के बारे में कुछ सवाल है तो कमेंट पर ज़रूर मेंशन कीजिए और electric vehicles के बारे में ऐसे जानकारी के लिए हमारे EV Hindi चानल को like, share और subscribe कीजिए Go Green, Go Electric